देश में लोगसबा के लिए होरे आम चुनाओं में भारत्य जनता पाटी भी केंदर में अपनी सरकार की रही खास कर आरेसस वादी, पूंजी वादी, संकीन, संप्रदाइक, दुएस पूर्ण, वे जाती वादी गलत नितियों अब हम गलत कार्य परनाली की वज़े से इस बार ये भारत्य जनता पाटी भी केंदर की सत्ता से जरूर बाहर चली जाएगी और अब इस चुनाओं में इनकी कोई भी नाटक बाजी वे जुमले बाजी आदी काम में आने वाली नहीं है जिसकी मुखे वज़े ये है कि बर्तमान में परधान मंत्री सिरी नरेंदर मोदी ने यहां पिछले लोगसबा के हुए आम चुनाओं में देश के विसेश कर गरीबों कमजोर तबकों मध्यम वरगे अब हम अन्य महनत कस लोगों को भी जो इने अच्छे दिन दिखाने के असंखे परलोबन भरे चुनाओं वाइदे किये थे तो उनका अभी तक भी इनोंने जमीनी हकीकत में लगभग एक चोथाई हिसा भी कारिये पूरा नहीं किया है बलकि इसके स्तान पर इनका ज्यादा तर समय वे ताकत भी यहां इनके अपने चहेते बड़े बड़े पूंजी पतियों एवं धन्ना सेटों को ही और भी माला माल वे धन्वान आदी बनाने में तथा इने हर स्तर पर बचाने के लिए इनकी पूरी चोकी दारिक करने पर ही लगा रहा है जबकि यहां देश के किसान तो इस सरकार में सुरू से ही अपनी बिभीन समस्यां को लेकर काफी ज्यादा दुखी रहे हैं और अभी भी हैं और खासकार उत्तर परदेश में खासकर उत्तर परदेश में तो यहां बीजेपी की सरकार ने अपने छोड़े गए अवारा जानवरों वे पसुओं के जरिये इनको और भी ज़्यादा बरबाद करके रख दिया हैं इसी परकार केंदर में पूर्व की रही कांग्रेसिस सर सरकार की तरह ही बरतमान भाजपा सरकार में भी इनकी खासकर जातिवादी, हीन, संप्रदाइक वे पूंजी वादी सोच के चलते हुए यहां पूरे देश में सर्व समाज में से खासकर गरीबों, दलितों, आदिवासियों, पिष्डे वर्गों, मुसलिम वे अन्य धार्म समाज के लोगों का भी कोई खास विकास वे उत्थान आदी नहीं हो सका है, और इस संदर में वैसे आप लोगों को यह मालूम है कि पूरे देश में अभी तक भी यहां धलितों, आदिवासियों, वे अन्य पिछडे वर्गों का सरकारी नोक्रियों में आरक्षन का कोटा अ आरक्षन अभी भी यहां प्रभाब ही नहीं बना वुआ है, और इतना ही नहीं, बलकि केंद्रवे राज्यों में कांग्रेस, बीजेपी वे अन्य विरोधी पार्टियों की सरकारों में भी इन सभी वर्गों को प्राइवेट सेक्टर में आरक्षन दिये जाने की व्यवस् पतियों वे धन्ना सेटों को ही दिये जारे हैं, जिसके कारण अब इनको पूरे देश में आरक्षन का बहुत कम ही लाब मिल पारा हैं, इसके साथ ही इनका हर स्कर पर आई दिन शोशन वे उत्पीडन आदी होना अभी तक भी बंद नहीं हुआ है, इन वर्गों के साथ वे अन्य धार्मिक अल्प संके समाज के लोगों की भी हालत अभी तक भी यह काफी ज्यादा खराब वे ध्यानी ही बनी हुई है, जिसका काफी कुछ खुलासा सचर कमेटी के रिपोर्ट में भी किया गया है, और बरतमान में केंद्र वे अधिकांस राज्यों में भी बीज अंसाई हो गया है, और अब इन पर हर स्तर पर आई दिन हो रही जुल्म जाती भी यह काफी ज्यादा चरम सिमा पर पहुंच चुकी है, इन लोगों के इलावा इस सरकार में यह अपर कास्त समाज में से विसेश कर गरीब लोगों की भी हालत हमें कोई खास अच्छी नजर नहीं आती है, इसके साथ ही इनकी केंदर की सरकार ने पूरे देश में खासकर नोट बंदी, वे जीएस्टी को जिस प्रकार से बिना पूरी त्यारी के ही इसे बहुत जल्द बाजी में लागों किया है, तो उससे अभी हाँ पूरे देश में घरीबी, एबम बेरोजगारी और भी ज़्यादा बड़ी है, और इससे छोटे एबम मध्यम वर्गी वेपारी वर्ग अभी भी यहां काफी ज़्यादा दुखी है, देश की अर्थ व्यवस्ता पर भी इसका लगातार काफी बुरा परभाब पड़ा है, बरस्टाचार भी हर स्तर पर इस सरकार में काफी ज़्यादा बड़ा है, जिससे हमारे जहां रक्षा सोदे तक भी अच्छूते नहीं रहे हैं, इसके इलावा केंद्र की बर्तमान भाज़ापा सरकार में भी अपने देश की सीमाएं अभी भी पूरे तोर से सुरक्षित रही हैं, जिसकी वज़े से ही यहां आए दिन आतं की हमले होते रहते हैं, जिसमें अपने देश के अभी तक भी यहां काफी ज़्यादा जवान भी शहीद हो चुके हैं, किन्तु इस मामले में अती दुख की बात यह हैं कि इसे भी अब बीजेपी के लोग इस चुनाओं में किसी ना किसी रूप में भुनाने में ही लगे है ऐसे हालातों में अब आप लोगों को इस चुनाओं में कांग्रेश, बीजेपी वे अन्य विरोधी पार्टियों को भी यहां किसी भी कीमत पर केंदर की सत्ता में आसी नहीं होने देना हैं, जिनको आप लोग काफी अजमा भी चुके हैं हालाके सत्ता प्राप्त करने के लिए अब यहां सभी विरोधी पार्टियां किसम किसम के साम दाम दंड भेद आदी हतकंडे इस्तेमाल करने की भी पूरी पूरी कोशिस कर रही हैं, जिनसे आप लोगों को इस चुनाओं में भी हर इस्तर पर काफी ज़्यादा साबधान र रूपों में जारी किये गए, इनके जादातर हबा हवाई वे परलोबन भरे चुनाओी घोषना पत्रों के भैकावे में भी बिलकुल नहीं आना हैं, जिनने ये पार्टियां चुनाओं खतम होने के बाद अधिकांस दर्किनारी कर देती हैं, और अब जिन पर से देश की जनता का जादतर विश्वासी उड़ता चला जा रहा है, जिसकी खास वज़े से ही हमारी पार्टी किसी भी चुनाओं में अपनी पार्टी का कोई भी चुनाओी घोषना पत्र आदी जारी नहीं करती हैं, और इस संदर्म में मैं खास कर बीजेपी वे कांग्रेस पार्टी के बारे में भी ये कहना चाहूंगी, कि बीजेपी ने देश में पिछले लोग सबाके हुए आम चुनाओं में अपने जारी किये गए चुनाओी घोषना पत्र में या केंद्र में अपनी सरकार बनने पर देश की जनता को जो अच्छे दिन दिखाने के असंखे परलोबन भरे चुनाओी वाइदे किये थे तो इनके अब ये अधिकान चुनाओी वाइदे केंद्र में पूर्व की रही कांग्रेसी सरकार की तरही ज्यादा तर खोखली हिसाबित हुए